Hello everyone, welcome to Chasmic English Academy. आज के लेसन में आप लोगों को मैं बताऊंगा मे के विषय में कि मे को हम किस किस तरीके से कौन सा कौन सा सिचुएशन पे हम इसको यूज़ कर सकते हैं। इसका पाँच छः यूज़ में इस वीडियो में पूरी तरीके से बताऊंगा आप लोगों को। सो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए एंड एक लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना भी मत भूलिए। So without a further ado let's get started. सर्वप्रथम हम बात करेंगे introduction of may modal verb. So may is a modal verb used to express possibility, permission and uncertainty. It can be used in various tenses including present tense, past tense and future tense. May एक modal verb है जो पॉसिबिलिटी को एक्सप्रेस करता है, बताता है, परमिशन को बताता है। परमिशन लेने के लिए हम मे का यूज़ करते हैं और साथ ही साथ एक अनिश्चित सिचुएशन को बताने के लिए भी हम मे का प्रयोग करते हैं। साथ ही साथ मे को हम तीनों टेंस में, जैसे प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर, तीनों में हम मे को यूज़ कर सकते हैं। चलिए आज हम इसी के विषय में पढ़ लेंगे, इसके यूज़ के विषय में। सो, सबसे पहला यूज़ है पॉसिबिलिटी। ठीक है, पॉसिबिलिटी को दिखाने के लिए may is used to express a possible situation और इवेंट। कोई एक ऐसी पॉसिबल सिचुएशन हो जो हो सकता है और कोई एक ऐसी कार्य इवेंट हो, इस चीज़ को दिखलाने के लिए हम मे का प्रयोग करते हैं। जैसे एग्जांपल देख सकते हैं यहाँ पर आप लोग, it may rain tomorrow. ठीक है, it is possible that it will rain tomorrow, संभव है कि कल बारिश होगा। तो इस तरीके का सिचुएशन को दिखलाने के लिए हम सबसे पहले मे का प्रयोग करते हैं, पॉसिबिलिटी। सो, दूसरा यूज है परमिशन। ठीक है, परमिशन लेने या देने के लिए भी हम मे का प्रयोग करते हैं। May is used to ask for और गिव परमिशन। एग्जाम्पल देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे, ये तो नॉर्मल चीज़ है। ठीक है, परमिशन लेने या देने के लिए मे का प्रयोग करेंगे तो ज़्यादा पोलाइट पोलाइट दिखता है। भले ही हम can say भी परमिशन ले सकते हैं, could say भी ले सकते हैं, लेकिन मे से ज़्यादा पोलाइट रहता है। हाँ, पोलाइटली परमिशन लेने के लिए या देने के लिए हमें मे का प्रयोग करना होता है। So do I have permission to go to bathroom. ठीक है, may I go to bathroom का मतलब do I have permission to go to bathroom. चलिए नेक्स्ट यूज है अनसर्टेनिटी। अनसर्टेनिटी का मतलब कोई एक अनिश्चित चीज़ जो होता है उसके लिए भी हम मे का प्रयोग करता है। कोई अनिश्चित चीज़ है जहाँ पर डाउट है, ठीक है, इस चीज़ को हमें एक्सप्रेस करने के लिए मे का प्रयोग करना होता है। May is used to express uncertainty और डाउट। ठीक है, for example he may be late. अब यहाँ पर कैसा है सिचुएशन हमें पता नहीं है, वो आएगा या नहीं, अनसर्टेन है। ठीक है, तो इससे इस तरीके का सेंस में भी हमें मे का प्रयोग करना होता है। It may be late का मतलब क्या होता है, it's possible that he will be late, I am not sure. ठीक है, ये सिचुएशन जो है अनसर्टेन है, मुझे डाउट है कि वो आएगा या नहीं आएगा। ठीक है, मैं श्योर नहीं हूँ, मैं अनसर्टेन हूँ। तो ऐसे सिचुएशन को दिखलाने के लिए हमें मे का प्रयोग करना होता है। सो, हम मे को प्रेजेंट टेंस, पास्ट टेंस और फ्यूचर टेंस में भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब जानते हैं प्रेजेंट टेंस में हम इसको जब मे को यूज़ करते हैं तो इसका कैसा मतलब निकलता है। ठीक है, जैसे इसके लिए हमें may plus base form of the verb को यूज़ करना होता है। Example, she may attend the meeting का मतलब होता है कि प्रेजेंट में वो मीटिंग को अटेंड कर सकती है। ठीक है, कर सकती है। इसको हम नेगेटिव सब तरीके से भी हम इसको बना सकते हैं। Example, may not plus base form of the verb को यूज़ करना होता है। जैसे एग्जाम्पल यहाँ पर देख सकते हैं, He may not be available, वो उपलब्ध नहीं हो सकता है। मे को अब हम पास्ट में भी यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए हमें कैसा स्ट्रक्चर का प्रयोग करना होता है, ठीक है, जो चीज़ पास्ट में घटित हो चुका होता है, इसके लिए हमें मे के साथ हैव का और साथ में पास्ट पार्टिसिपल का प्रयोग करना होता है। जैसे पॉजिटिव सेंटेंस में हम देखें तो मे have plus उसके बाद पास्ट पार्टिसिपल को यूज़ करना होता है, ठीक है। जैसे यहाँ पर एग्जांपल देख सकते हैं आप, मे have forgotten, ठीक है। अब इसका मतलब क्या है कि वे भूल चुके हैं, कब भूल चुके हैं, पास्ट में, ठीक है। उसी तरीके से नेगेटिव भी देख सकते हैं। इसके लिए आपको मे not के साथ have plus past participle of the verb को यूज़ करना होता है। For example, she may not have finish her homework. अब इसका मतलब क्या है कि वे उसका प्रोजेक्ट कंप्लीट नहीं कर चुकी होगी, कब, पास्ट में, ठीक है, नहीं कर चुकी होगी। तो इस तरीके से हम मे की मदद से पास्ट में घटित हुआ हुआ घटना को या कोई कार्य को हम बता सकते हैं मे की यूज़ से। सो, अब हम सीखेंगे कि फ्यूचर की सेंस में हम मे को किस तरीके से यूज़ करेंगे, ठीक है। इसके लिए हमें may plus base form of the verb को ही रखना होता है। Example, they may attend the meeting. अब वे मीटिंग को अटेंड कर सकती है, ठीक है ना, कब, इन फ्यूचर। तो इसी तरीके से हम इसको नेगेटिव भी बना सकते हैं, may not plus base form of the verb. Example, he may not be able to come, वो नहीं आ सकता। तो it means कब नहीं आ सकते, इन फ्यूचर नहीं आ सकती। इस तरीके से हम मे को फ्यूचर की सेंस में भी, फ्यूचर की सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए भी हम मे को यूज़ कर सकते हैं। सो इन कंक्लूजन, मे एक वर्सेटाइल modal verb होता है, use to express possibility, permission and uncertainty, ठीक है। पॉसिबिलिटी मीन्स संभावना, परमिशन मीन्स कोई अनुमति और अनसर्टेनिटी मीन्स कोई एक अनिश्चित चीज़ को, अनिश्चित कोई चीज़ या कोई बात को एक्सप्रेस करना। फाइनली आपको मे को डिफरेंट डिफरेंट टेंस के साथ सेंटेंस बनाकर प्रैक्टिस करना है। सो, आप लोगों के लिए एक्सरसाइज भी मैं कम्युनिटी पोस्ट में डाल दूंगा, उसमें आप लोग ज़रूर जाकर सेंटेंस ज़रूर बना लीजिए और क्विज को अटेम्प्ट कर लीजिए। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग ये वाला वीडियो देख सकते हैं।